हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरे YouTube channel technical S M में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि आप खाता खतौनी खसरा कैसे डाउनलोड करना है और कैसे ज़मीन का पूरा ब्यूरो देखना है, कैसे khata khatoni निकालना है। आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। चलो वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। आपको किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको गूगल में टाइप करना है bhulekh dot G O V dot in. आप ये वेबसाइट को टाइप करने के बाद आपको ध्यान देना है कि आप जिस भी स्टेट में रहते हैं उस स्टेट का नाम आपको इसके आगे फिल कर लेना है। जो जैसे कि मैं उत्तराखंड में रहता हूँ तो मैं उत्तराखंड टाइप करूँगा, जो यूपी में रहते हैं वो यूपी टाइप करेंगे। इसी प्रकार आप जिस भी स्टेट में रहते हैं उसको आपके इस वेबसाइट के आगे टाइप कर लेना है। चलो मैं यहाँ पर उत्तराखंड में रहता हूँ तो मैं अपना यहाँ पर bhulekh dot G O V dot in के आगे अपना उत्तराखंड टाइप कर लूँगा। चलो मैंने यहाँ पे अपना uk टाइप कर लिया। uk टाइप करने के बाद मैं यहाँ पर सर्च करूँगा। सर्च करने के बाद नीचे देखेंगे आप, आपको यहाँ पर सबसे ऊपर भूलेख देखने को मिलेगा। आपको इसमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर इस प्रकार आपको इंटरफेस आएगा, जहाँ से आपको अपना जनपद चुन लेना है। जो भी आपका ज़िला है उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको तहसील, जो भी आपका तहसील है उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। तहसील को सेलेक्ट करने के बाद आपको अपना ग्राम का नाम सेलेक्ट कर लेना है। ग्राम का नाम वैसे यहाँ पर आपको आसानी से मिल जाएगा, अगर नहीं मिलेगा तो आपको राइट साइड में दिख रहा होगा ग्राम का पहला अक्षर चुने। आप इसमें से अपना पहला अक्षर, ग्राम का पहला अक्षर चुन के भी सर्च कर सकते हैं। चलो मैंने अपने यहाँ ग्राम का नाम सेलेक्ट कर लिया है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर खसरा और घाटा संख्या भरना है। आपका जो भी खसरा और घाटा संख्या वो आपको फिल कर लेना है। अगर आपको ये पता नहीं है खसरा और घाटा संख्या क्या है तो आप वीडियो में बने रहें, मैं आपको बताऊंगा सबसे आसान तरीका आप कैसे चेक कर सकते हैं। चलो मैंने यहाँ पर खसरा घाटा संख्या डाल लिया और नीचे सेलेक्ट करने के बाद देखें मैं आपको क्लिक कर लिया। क्लिक करने के बाद आप इस प्रकार खाता खतौनी देख सकते हैं। ये आपकी खाता खतौनी सामने आपको देखने को मिल जाएगा। चलो हम बैक आ जाते हैं, आपको सबसे आसान तरीका बताएंगे अगर आपको खा खसरा और घाटा संख्या पता नहीं है। जैसे कि आपको दिख रहा होगा सबसे ऊपर खसरा और घाटा संख्या द्वारा भी आप सर्च कर सकते हैं, खाता संख्या द्वारा भी सर्च करते हैं, रजिस्ट्री द्वारा भी, उसके आगे विक्रेता क्रेता सब इसमें आपको देखने को मिल रहा है। तो आप यहाँ पर सबसे आसान तरीका है राइट साइड में जो आपको दिख रहा है खातेदार के नाम द्वारा, आप खातेदार के नाम द्वारा भी क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये सबसे आसान तरीका है, आपको जो इसमें कीपैड दिख रहा है इसी में से आपको पहला अक्षर सेलेक्ट कर लेना है। जो भी आप खातेदार का नाम है उसका पहला अक्षर आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद खोजे में क्लिक करना है। खोजे में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर इस प्रकार इंटरफेस आएगा। इसमें आपका जो भी जिसका जो भी इसमें खाता धारा जिसका भी आप खाता खुला निकालना चाहिए उसका नाम और उसके फादर नेम उसके आगे लिखा होगा। जैसे कोई महिला है तो उसका महिला का नाम, उसके हस्बैंड का नाम उसके आगे लिखा होगा। इस प्रकार से आप अपना जो भी खाता खतौनी, जिसका भी आप खाता खतौनी निकाल रहे हैं, चाहे खुद का निकाल रहे हैं, अपने पेरेंट्स से निकाल रहे हैं, तो आप इस प्रकार से देख सकते हैं। इसको देखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको देखे में क्लिक कर लेना है।
देखे में क्लिक करने के बाद आप इस प्रकार पूरा अपनी ज़मीन का पूरा ब्यूरो और खाता खतौनी पूरा इस प्रकार दे सकते हैं। अगर आप इसका प्रिंट आउट निकालते हैं तो दस रुपये बीस रुपये तक का इसका चार्ज होता है। आप इस प्रकार आसानी से अपना khata khatoni निकाल सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर ऊपर देखने को मिल रहा होगा, अपना ग्राम का नाम आपको दिख जाएगा, परगना जो आपका सब डिस्ट्रिक्ट है वो भी देखने को मिल जाएगा, तहसील भी आपको देखने को मिल जाएगा, जनपद, फसल वर्षी, फसल वर्षी जो होता है छः वर्ष के लिए होता है, ये बदलते रहता है। तो भाग ये भाग वन आपको दिख जाएगा। खाता संख्या ही है, खाता संख्या से भी आप सर्च कर सकते हैं, लेकिन खाता संख्या क्या होता है छः साल के बाद बदल जाता है। फिर आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर खतरा, यहाँ पर खसरा संख्या देखने को मिलेगा। यहाँ पर खसरा संख्या आपको देखने को मिलेगा। ये खसरा संख्या जो है आपका खेतों की संख्या है, जो आपके खेत हैं जिस एरिया में आप रहते हैं वहाँ पर वन टू थ्री करके खेतों की संख्या होती है। तो आपके जो जो खेत हैं वो आपके खेतों के नंबर यहाँ पर दिए गए हैं। आप सबसे नीचे आएंगे तो आपके टोटल कितने खेत हैं वो भी आपको देखने को मिलेगा। चलो हम सबसे नीचे आ जाते हैं, आपको दिखाते हैं तो हमारे टोटल कितने खेत हैं। यहाँ पर टोटल आठ खेत हैं और यहाँ पर आपको राइट साइड में दिख रहेगा ये टोटल हेक्टेयर में जितनी आपकी ज़मीन है वो हेक्टेयर में देखने को आपको यहाँ पर दिख जाएगा। इस प्रकार से आप khata khatoni देख सकते हैं, निकाल सकते हैं और अपनी ज़मीन की पूरा ब्यूरो आप इस प्रकार देख सकते हैं। और लेफ्ट साइड में आपको देखने को मिलेगा खातेदार का नाम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आप इसमें से देख सकते हैं खातेदार का नाम, जिसकी भी आप khata khatoni निकाल रहे हैं उसका नाम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इस प्रकार आप khata khatoni निकाल सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक करना, शेयर करना। ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आपके लिए लाते रहूँगा। Thanks for watching, मिलते हैं अगली वीडियो में।